दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि M P A D P 2021 की जो है डेट बढ़ गई है, 19 जून हो गई है। तो आखिर ये डेट इतनी लंबी क्यों गई है और क्या अभी इसमें और पद वृद्धि की संभावना है? ये दो जो कारण हैं बच्चों को काफ़ी खटक रहे हैं। तो पहले अपन थोड़ा सा कारण जानते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये पद वृद्धि अभी संभव है या नहीं। बिल्कुल सटीक जानकारी देने का प्रयास करता हूं दोस्तों मैं हमेशा आपको, तो वीडियो के अंत तक आप जो है जुड़े रहिएगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी जो है नहीं होने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले हम देख लेंगे कि जो डेट बढ़ी है इतनी लंबी, उसका पहला कारण है कि जो है पीएससी ने क्या किया है कि पद वृद्धि जो है कर दी है, पदों को जो है डबल कर दिया गया है। कितने? एक सौ चौरासी पद कर दिए गए हैं और दोबारा फॉर्म भराए जा रहे हैं। तो इसमें दोस्तों दो वैकेंसियों को इकट्ठा कर दिया गया है। जो वैकेंसी एक दो बार में निकालनी थी वो लंबे समय होने के कारण अब एक ही बार में आयोजित दोस्तों कराई जा रही है। कैसे? मान लो बानवे बानवे पोस्ट लगभग दो बार निकालते वो तो एक ही बार में उन्हें निकाल दी, ठीक है। अब नए फॉर्म भी भराए जा रहे हैं तो उनके लिए भी उनका मानना था कि फिर से तैयारी करने का अवसर दिया जाए, तो वो इसलिए वो छः महीने की उनने डेट लगा दी। दूसरी चीज़ दोस्तों जो है कि अभी क्या और पद वृद्धि संभव है? तो बिल्कुल है दोस्तों। अभी ये पद लगभग 300 के करीब जो है जाने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि दो बार में वैकेंसी होना थी वो लगभग लगभग 300 पदों के लिए जो है ये वैकेंसी आनी थी, लेकिन पहले कम आई बानवे आई और दोबारा में भी उनने कितना बढ़ाया, केवल बानवे ही बढ़ाया, तो बिल्कुल 300 ये पद हो जाएंगे दोस्तों। मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि ये कोई जानकारी दे रहा हूँ आपको इतने बढ़ेंगे उतने बढ़ेंगे, मैं आपको इसलिए आगाह कर रहा हूँ कि अभी भी पद वृद्धि की संभावना है, ताकि आप जी तोड़ मेहनत करिए। अगर इस बार आप सिलेक्ट नहीं होते हैं तो आपको पाँच साल M P A D P O का दोस्तों वेट करना पड़ सकता है। इसलिए बिल्कुल जी जान लगा के मेहनत करिए। बहुत अच्छा लंबा टाइम है दोस्तों, हमारे साथ जुड़े रहिए आप, बहुत अच्छे तरीके से हम तैयारी करेंगे। और दोस्तों पोस्ट और बढ़ने वाली है तो नौकरी पाने के चांस बहुत ही ज़्यादा हैं दोस्तों। तो मेरी ये शुभकामनाएं हैं, आप बिल्कुल लगे रहिए। पद वृद्धि सौ परसेंट संभव है और अभी होगी, और जो है आप मन लगा के खूब तैयारी करिए।